Hello and welcome friends, एक टैली ERP9 और प्राइम सीखने की सीरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वीडियो टैली ERP9 और प्राइम में यूनिट बनाने को लेकर कॉम्पेरिजन जो हम करते हैं उसको लेकर क्या है तो अभी हमें यूनिट बनाना है यहाँ पर gateway of टैली पर रहते हुए ही टैली ERP9 में हमें यूनिट बनाना है तो यह कैसे possible होगा आज़े समझते हैं तो यहाँ पर आपको inventory info दिखाई पढ़ना होगा तो बस आपको inventory info पर जाना है और यहाँ पर आपको मिल जाता है unit of measures तो बस आप unit of measures में जाकर के you press कर दीजिए और यहाँ पर आपको लगता है कि आप किस-किस products में deal करते है like आपका process इस तरीके से और formal name में कर देता हूँ PIECES तो यह हो गया pieces और interface करता हूँ और interface कर देता हूँ इस तरीके से तो एक unit हमारी बन दे लीटर बना लेते हैं L-I-T-R-E लीटर ठीक है तो यहाँ पर कर देता हूँ मैं formal name L-T-R और यहाँ पर कर देता हूँ L-I-T-R-E लीटर ओके और यहाँ पर 3 कर देता हूँ decimal number ठीक है तो इस तरीके से यहाँ से आप unit बना सकते हैं तो यहाँ पर prime में थोड़ा सा scenario अलग है यह तो आप टैली पर देते हूँ आपको unit बनाना है तो आप सिदा सिदा create पर चले जाए और यहाँ पर आपको नीचे मन जा था inventory master तो आप inventory master में यहाँ पर आपको मिलेगा unit यूनिट पर चले जाए और जो भी unit आप बनाना चाहते है kilogram या जो भी इस तरह का unit बनाना चाहते है लीटर तो आप बना सकते हैं तो यहाँ पर आपको formal name भी देना है यहाँ पर आपको पूरा नाम देना है PIECES और यहाँ पर मैं एंटरपेस कर देता हूँ आप इस तरीके से यहाँ से unit बन जाएगी आपकी तो दोनों यह unit बनाने का यह बहुत ही traditional तरीका है आप gate में आप tally पर रहते हुए यहाँ पर भी unit बना सकते हैं देख सकते हैं यह tally प्राइम है और आप ERP9 यूज़ करते हैं तो यहाँ से unit बना सकते हैं यह बहुत की बात से बहुत में आई होगी वीडियो पुसंदा है तो शेयर करें थैंक्यों फूर बहुती